कि में कुशन नंबर वन जो कि औल लेडी आपको बता चुका हूँ कि डिवीजन अलगरिम पे बेस्ट है कुशन नंबर टू कुशन नंबर फोर और कुशन नंबर फाइफ इन तीन कोश्टिंस के लिए इन तीनों कोश्टिंस को आपने किस तरीके से ध्यान रखना है उसके लिए मैं थोड़ा सा पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़ बता दूँ शोड़ाइट टाइप के कोश्टिंस में क्या करना है तो इसके आपके तीन केसे अगर वहाँ पे आपसे बोला जाए मतिजरस या फिर नंबर्स पॉजिटिव बोला होगा में पहले पॉजिटिव इंटीजर और पॉजिटिव नंबर्स तो हमेशा ध्यान रखना है कि इस केस में आप remainder जो लेट करना है, वो always आपने क्या लेट करना है, 0, 1, 2, 3, इस तरीक के बता है, sequence में, 0 से start करना है, 0, 1, 2, 3, अगर आपके पास show that वाले questions में बोला गया हो, कि odd positive integers, तो इस case में आपने जो remainder लेट करना है, वो क्या लेट करना है, 1, 3, 5, और अगर आपसे बोला गया हो, कि even positive integers, तो इस case में आपने जो remainder लेट करने हैं, वो लेट करना है, 0, 2, 4, इस तरीके से आपने लेट करना है, तो ये concept आपको पता होना चाहिए, तब भी आप उस question में ध्यान रखोगे, कि remainder क्या क्या लेट करने होते हैं, तो always ध्यान र number बोला जाए, तो आपने remainder क्या लेट करना है, 0, 1, 2, 3, और अगर आपको odd positive integer बोला जाए, तो उस case में आपने जो note करना है, उसमें क्या note करना है, remainder को 1, 3, और 5, और even positive integer अगर बोला जाए, तो इस case में आपने जो note करना है, वो remainder को 0, 2, 4 लेट करके लेके चलना है, तब ही आ इन्ही टॉपिक्स के बहाफ पे आप स्टार्ट कर पाओगे कॉशंस को तो अब हम बात करते हैं कि क्वेश्ट नंबर 2 एक्साइज 1.1 का कैसे होगा तो अब आप देखो क्वेश्ट नंबर 2 एक्साइज 1.1 का यह रहा कॉशन देखो आप नाओ एक्साइज 1.1 का कोश्चन नमबर 2 है यह, कोश्चन नमबर 1 जो है, वो मैं आपको बढ़ा चुका हूँ, कॉंसेट वाली क्लास में, कि कोश्चन नमबर 1 जो था, एक्च्छल में कुछ नहीं है, फाइंड एसेफ ऑफ 2 नमबर्स बाई उसिंग उकलेट डिवीजन अल कोश्चन नमबर 1 के बाद, कोश्चन नमबर 2 है यह, शो था, एनी पॉजिटिव और इंटीजर इस ऑफ दे फॉर्म उफ 6Q प्लस 1, 6Q प्लस 3, 6Q प्लस 5, वेर Q इस सम इंटीजर, अब यह कोश्चन आपको ऐसे देखने में लगेगा है, कि शो देट का कोश्चन है, कैसे क होता है, तो सबसे पहले आपको क्या बोला है, कि शो देट एनी और पॉजिटिव इंटीजर, कोई भी और पॉजिटिव इंटीजर जो होगा, वो आलवेज आपके इस फॉर्म में रिटेन होगा, चाहे वह आपके यह फॉर्स नमबर कुछ भी हो, रिमेंडर हमेशा और प पॉजिटिव इंटीजर होगे, वो इसी फॉर्म में रिटेन होगे, 6Q प्लस 1, 6Q प्लस 3, 6Q प्लस 5, अब इस टाइप के कोईशन को कैसे स्टार्ट करते हैं, वो पहले आप देख लो, हमेशा याद रखना है, सबसे पहले शो दैट के कोईशन को कैसे करना है, सबसे पहले इंटीजर, आपने जो A जो है, उसको आपने लेट कर लेना है कि वो कोई भी और पॉजिटिव इंटीजर हो सकता है, बी आपने हमेशा जो लेट करना है, वो क्या लेट करना होता है, जो आपके यहाँ पे जो नंबर होता है, उसको देख के आपने लेट करना है, तो remainder की जो value होगी वो आपकी 1, 3 और 5 होनी चाहिए तो remainder आप पहले ही judge कर लोगे 1, 3 और 5 आएगी अब यह जो question है वो हमें इस question को भी किस तरीके से show करना है by using Euclid division और लेमा पर बेज़ जाहिए भी तो आपने लिखना है पहले की यहां पर remainder जितने होंगे उतने case आपने show करने है तो मैं case 1 ले लेता हूँ सबसे पहले आपको case wise show करना है इसे तो case 1 में आपने सबसे पहले क्या धिहान रखना है कि आप case 1 में क्या क्या ले रहे हो B की value को 6 ले रहे हो और R की value को आप 1 ले रहे हो using Euclid division lemma आपने क्या लिया है case 1 में B की value को 6 और R की value को 1 Euclid division lemma method से करना है तो Euclid division lemma method जो होता है वो यह होता है कि A is equal to BQ plus R तो A की value any positive odd integer तो वो तो आपकी A की value A ही रहेगी B की value already मैंने आप लिखी हूँ है तो आप भी यहाँ लिख दो 6 और Q आपका रह गई रहेगा क्योंकि Q जो है वो sum integer है कुछ भी हो सकता है वहाँ पे वो और then remainder first case में कितना है आपका 1 तो देखो अब आपका यह इसको देखके आपका यह first part बिल्कुल match कर गया it means आपका case 1 जो है वो satisfy करता है case condition को then ठीक इसी तरीके से आपने case 2 लेना है और case 3 लेना है मैं case 2 लेके दिखाता हूँ अब next case 2 case 2 में आपको B की value वही same 6 और remainder की value आपने कितनी लिखनी है 3 लेनी है फिर वही है आपने बाई EDL A is equal to BQ plus R होता है तो A is equal to 6Q plus 3 हो गया ठीक किसी तरीके से आपने इसका next case भी show करके दिखाना है वो मैं आप इस side में कर देता हूँ उपर कर देता हूँ questions तो आप जो हम PDF आपको send करेंगे इसका link तो उसमें आप question देख लेना case 3 आपको मैं उपर यहाँ पर solve करके दिखा रहा हूँ case 3 में आपने क्या करना है ठीक उसी तरीके से B की value आपकी वही 6 और R की value आपकी last time 5 लेनी है हर एक remainder आपका use होना है इस question में तो वही करेंगे सेम कि by Euclid division lemma A is equal to BQ plus R और A की value आपकी कितनी है A तो A ही रहेगा B की value 6 Q plus 5 तो यह आपका case 3 भी यहाँ से show हो गया अब आपकी यह जो cases है case 1 इसमें आपका show हो गया कि 6 Q plus 1 होता है B में आपका show हो गया 6 Q plus 3 और case 3 में आपका show हो गया 6 Q plus 5 तो आपको finally last में क्या लिखना है कि therefore above all cases shows that shows that that के बाद जो भी statement है question की वो बिल्कुल azities आप same to same copy paste कर दोगे कि आपकी statement क्या है question में that के बाद से सारी statement question में से आपने copy paste कर देना है बस यह आपका यह complete हो गया question किस तरीके से करना है मैं दुबारा बता दूँ always आपने क्या लिखना है let a be any अगर odd positive integer बोला है तो remainder odd के लिए 135 लो गया अगर even होता तो even का concept अलग होगा अगर सिर्फ integers होते तो उनके case अलग होगे इसके लिए आपको एक पहले मैं आपको एक बता दूँगा कि इसमें किस तरीके से हम integers को lead करते है remность को कैसे lead करते है integers को देखते हुए odd है तो odd के case में lem anderes क्या lead करेंगे even है तो even में lemander क्या lead करेंगे और इसी तरीके से अगर सिर्फ only integers हैं तो रिमेंटर क्या लेट करेंगे, ठीक है, तो पहले आप ये कोशन नंबर टू, नोट डाउन कर लो, एक साइज 1.1 का कोशन नंबर जो 4 है, वो करेंगे, तो एक साइज 1.1 का जो कोशन नंबर 4 है, अब भी आपने कोशन नंबर 2 करा होगा, और मैंने ये भी बताया कि कोशन नंबर 2, 4, 5, तीनो एक कॉशन पर बेज़ नहीं जहां पर मैंने आपको रिमेंटर लेट करने की टेक्निक्स बताई थी, कि आपने कब कौन से रिमेंटर लेट करने हैं, अब इस कोशन को ध्यान सा देखो, वो रिमेंटर वाली कंडिशन अब यहां पर ना तो ओड है, ना ही आपके पास एवन है, इट मींस अल्ली आपके पास क्या है, पॉजिटिटिव इंटीजर है, तो पॉजिटिव इंटीजर के केस में रिमेंटर क्या क्या लेट करने होते हैं, 0, 1, 2, 3, ऐसे कॉंटीनिव आपने करते चले जाना है, तो आपने यहां पर क्या करना है, कि रिमेंटर तो पता लग चुका है, आपको कि किस तरीके से लेट करना है, how to start the question, कैसे start करना है, उसके लिए आपने क्या याद रखना है, कि always आपने इस टाइप के questions पर सबसे पहले क्या लिखना है, कि let A be any positive integer, यह भी कहीं से नहीं देखना कुशन में भी देख सकते हूँ, आप लिखा है clearly कौन सा आपने लेना है, positive integer लेना है, odd होता तो odd positive, even होता even positive नमबर लेते हैं, अब आपको B, B कैसे decide करते हैं, जो prove करना है, उसमें हमेशा जो यह numerical value होती है, उसको लेना है आपने, तो B की value आपकी कितनी आ गई, 3 आ गई, अ आप रिमेंडर के लिए मैंने आपको पहली बता रखा है कि रिमेंडर आपने इंटीजर के केस में क्या लेट करना है, 0, 1, और 2, और भी लेट कर सकते हैं, बट यहां पर 3 लिखा है, तो आम 3 केस ही दिखाएंगे, और माक्सिमम आप हमेशा इस थाप के कोशन में, माक्सिम कर दिया, B क्या लेट करना है, और रिमेंडर क्या लेट करना है, इसमें most important जो line है, वो यह है कि to show that the square of any positive, square of any positive integer था, square word को ध्यान रखना है, square of any positive integer, इस square के बिहाब पे कैसे कैसे condition बनेगी, तो 3 केस लेना है, हम सबसे पहले case 1 लेते है, case 1 में सबसे पहले आपने क्या लिख जीरो, और by EDL, यानि कि Euclid Division Lemma, फॉर्मला आपको इसका पता है कि क्या होता है, EDL का फॉर्मला क्या होता है, A is equal to BQ plus R, A, A रहेगा, B आपका यहाँ पे 3 आ गया, यह Q, और एमेंडर आपने क्या लेना है, 0, अब यहाँ पे इसको थोड़ा से simplify कर लेते हैं, कि 3Q plus 0 क्या होगा, किसी भी नंबर में 0 आट करोगे तो वही नंबर आंसर आएगा, तो A is equal to कितना आगया, आपके पास 3Q आगया, अब आपने उस main condition को याद रखनी है, square है आपर, तो आपने भी आपे क्या करना है, squaring both side, squaring both side, तो squaring both side में, आपने A का भी square करना है, और 3Q का भी square करना A का square तो A square हो गया, और इसका square कितना आगया, 9Q square, अब यह आगया कि A square is equal to 9Q square आगया, बट आपको अपनी जो condition शो करनी है, वो किस फॉर्म में शो करनी है, 3M या फिर 3M प्लेस 1, बट यहाँ पे तो 9Q square आ रहा है, यानि कि आपका 3M तो आई ही नहीं रहा, तो इसलिए हैं, इसके बाद, A square is equal to, आपको इस 3 के terms में इसको break करना है, तो आप इसको क्या यह लिख सकते हो, कि 3 multiply, 3Q square, इसको multiply करोगे, फिर भी यह क्या number आएगा, 9Q square ही आएगा, बट हमें इस फॉर्म में लेके आना है, इसलिए हमने इस 3 multiply something कर दिया, यानि 3 के terms में इसको अमने factors म break कर दिया है, अब अगर मैं 3Q square को अपना कुछ assume कर लूँ, मालनो मैं इस number को M led कर लेता हूँ, तो M अगर led कर लूँ, तो मेरे पास condition क्या आगई, A square is equal to 3M, और यहाँ bracket में आपको reason देना पड़ेगा, कि हमने क्या assume कर आए, therefore, 3M is equal to 3Q square, यानि कि जो condition आपने यहाँ पे द यहाँ गया, उसके साथ में जो भी number हो, उसको आप हमेशा क्या led कर लो, M led कर लो, तो आपने 3 को अलग लिख लिया और बाकी जो number बचा था, उसको हमने क्या led कर लिया, M led कर लिया, इससे क्या हो गया, यह हमारा case 1 में 3M के case में हमारा यह प्रूव हो गया, तो 3M की condition में पह ताकि आप स्टार्टिंग से इस question को देख पाओ, तो case 2 की बात करते हैं, मैं case 2 थोड़ा और भी अच्छे से समझा देता हूँ, case 2, तो case 2 के अंदर आपने क्या ध्यान रखना है, case 2 भी बिलकुल इसकी तरह की से start करना है, जैसे आपने case 1 लिया, case 2 के अंदर भी आपके पा आपने पता है कि कौन सा माथर यूज होना है, by, Euclide, Divisal, Lemma, formula आपको पता ही है कि A is equal to BQ plus R होता है, A की value आपको पता है कि A है, B आपका 3Q और R की value 1, इसको यूज करके हम यहां तक, बिलकुल यहां तक आचोके, अब आपने यहां भी क्या करता है, squaring both side, यहां भी आपने both side, तो A का square और 3Q plus 1 का whole square, अच्छा यहां तो A का square है, यहां पे 3Q plus 1 का whole square है, it means यहां पे एक identity लगेगी, जो आप 8th class से बढ़ते आ रहे हो, A plus B का whole square, तो उस form में आपने break करना है, तो A square, 3Q का square, plus 2, 3 is a 6Q, मैं एक बर लिक भी देता हूँ, A square plus 2 multiply first number, multiply second plus second number का square, यहनि कि A square plus 2AB plus B square, तो A square is equal to 9Q square, plus 2, 3 is a 6Q, और 1 का square, 1 ही होता है, अब आपकी जो second condition थी, उसमें आपने क्या धिहान रखना है, कि आपको जो question शो करना है, वो 3M या फिर 3M plus 1 के form में ही शो करना है, तो 3M के form में होगा, या तो 3M plus 1 के form में होगा, तो यह वाला तो 3M के form में आ चुका था, इसको हमें 3M plus 1 में ही दिखाना पड़ेगा, क्योंकि लास में देको 1 आ रहा है, तो आपने क्या करना है, 3M plus 1 लेना है, तो इसको भी कुछ ऐसा कुछ कॉमन लो और ब्रेक करो कि यह 3M के term में आ जाए, तो क्या करना चाहिए, हाँ पर, A square is equal to, इन दोनों में से आप only 3 common ले लो, Q common नहीं लेना है, क्योंकि हमें 3M plus 1 दिखाना है, 3 common ले ले, तो यहाँ पर bracket में क्या बचेगा, यहाँ से बचेगा आपका 3Q square plus 2Q, और यह plus 1, 3 इन दोनों में से सिर्फ common लेना है, तो आपके पास यह result आ गया, अब आप फिर वही वाला तरीका यहाँ पर यूज कर लो, कि 3 तो आ चुका है, इस पूरे पार्ट को क्या लेट कर लो, M लेट कर लो, अब M लेट कर लोगे आप इसे, तो आपकी second condition भी आपकी satisfy हो गई है, तो मैं थोड़ा सा यह भी erase करूँगा, तो आपके पास clearly आ चुका है, कि 3 M plus 1, 3 M plus 1, और यहाँ पर मैंने क्या बताए कि आप reason दोगे कि आपने M किसको लेट किया हो है, तो आपने यहाँ पर M किसको आजूम कर लिया, 3 Q square plus 2 Q को आपने M लेट कर लिया है, 3 Q square plus 2 Q को आपने M लेट कर लिया है, तो इससे आपकी यह condition satisfied हो गई है, तो case 2 हो गया आपका, इसी तरीके से आपने case 3 भी show करना है, क्योंकि 3 cases दिखाने compulsory होते हैं, तो आप case 3 आप देख लो, यह line से case आप note down कर ले ना, ताकि आपको pause करके, आप easily आप pause करके, और एक एक case को आप पहले write down कर ले ना, उसके बाद फिर आप next case उदारना, तो case 1 के बाद, case 2 यह पूरा यह है, then आप case 3 देखो, यहाँ पर आ जाएगा, तो case 3 आप देखो, case 3 में भी सेम ऐसी लिखना है आपने की B की value आपकी कितनी है, 3, और remember आपका last वाला कौन सा लेना है, आपको 2 लेना है, और next आपके पास, by, EDL, A is equal to BQ plus R होता है, A की value यह, B की जगे पे 3Q plus 2, और फिर आपने इसमें भी क्या करना है, squaring both sides, इसके बाद का step यहाँ पर है, squaring, both sides, इसका भी जैसे आपने इसका square किया था, वैसे इसका square करना है आपने, तो A का square, और यहाँ पर 3Q plus 2 का square, सेम ऐसी, जैसे आपने वहाँ पर किया था, A square, और यहाँ पर A plus B का whole square open करना है, क्या होता है, A square plus B square, मतलब A का square, plus 2 multiply first number, multiply second number, plus second number का square, result आपके पास आएगा, 9Q square, 2, 2, 4, 3, is a 12Q, plus 4, अब आपको तो, वह form हमेशा याद रखने हैं अपने mind में, कि या तो यह 3M आएगा, या तो वह 3M plus 1 आएगा, अब यहाँ पर plus 1 तो कहीं से आपको दिखाई ने दे रहा है, अब यहाँ पर प्लस 1 तो कहीं से आपको दिखाई ने दे रहा है, अब इसका है आपको ब्रेक करके, कुछ सेटब कर लो, जिसमें आपके पास 1 जरूर आजाए, तो क्या कर सकते हैं यहाँ से, A square is equal to 9Q square plus 12Q, क्या मैं 4 को 3 plus 1 लिख सकता हूँ, इसे ब्रेक करने के दो फाइदे हो गए, एक तो इतने दूर से आपका 3 common है चाहेगा, और दूसरा आपके पास यहाँ पर 1 बचा रह जाएगा, तो अब आपने फिर वही common लेने वाला method यूज़ कर ले रहा है, कि इतने दूर में से 3 common ले लिजिए, और जो बचे वो और प्लस 1, और फिर बाकियों को M led करके आपने सेम करना है, तो इसके बाद मैं आपको उपर दिखा रहा हूँ, वीडियो को pause करके आप case 2 completely उतार लेना पहले, ताकि मैं आप आपको ये वाला खराब हाँ, ठीक है, तो एक बाद ढंक से पहले आप ये पहले note down कर लेना, then case 2 में इसके बाद का case यहाँ पर ही लिख देता हूँ मैं, यहाँ पर रही है, इसके बाद का ये उपर बॉक्स में इसके बाद का step, तो a square is equal to, इन तीनों में से आपने common भी लेना है, तो इन तीनों में आपके पास पता है कि आपको 3m plus 1 दिखाना है, तो 3 ही common लोगे आप, तो 3 आपने common ले लिया, क्या बचा आपके पास यहाँ से, 3q square plus 4q plus 1 plus 1, हमने common सिर्फ इतनी दूर में लिया है, इसमें से नहीं लिया हूँ है, तो यह 1 आपका as it is है, अब आपने फिर वही करना है, a square is equal to 3, और इतने पूरे पार्ट को आपने assume करना है m, तो यह भी आपका 3m plus 1 आगया, और यहाँ पर reason दे देना है कि हमने किसको m led किया हूँ है, तो m हमने 3q square plus 4q plus 1 को हमने m led किया हूँ था, तो अब आपके पास तीनों cases में यह condition show हो चुकी है, कि आपने 3m और 3m plus 1 case आपने show कर दिया है, फाइनली लास्ट में आपने लिखना होता है, therefore, above all cases shows that, और that से लेके पूरी statement आपने question वाली ही copy कर देनी है, तो that के बाद से पूरी statement copy कर दो, और यह तीनों cases आप ध्यान से उतार लेना, show करके, then आपका यह question complete, ठीक इसी तरीके से आपका question number 5 होगा, यह आपने square पे based की है, वो आपका cube पे based करने का तरीका बिल्कुल सेम तो सेम रहेगा, आप चाओ तो खुद भी कर सकते हो, बट फिर भी मैं आपको करवा देता हूँ, 1.1 का question number 5, अभी मैंने आपको question number 4 कर आए था, उस question में और इस question में कोई ज़्यादा difference नहीं है, बस इतना difference है कि वहाँ पे आपने square का case करिका था, और अब आपने यहाँ पे cube का case सीखना है, इस type के questions में मैंने question number 2, question number 4, question number 5, तीनों मैं मैं एक ही बात पहले आपको बता दो, कि तीनों के जो way है, स्टार्टिंग वे हैं, बिल्कुल सेम तो सेम रहेंगे, रिमेंटर कैसे लेट करना है, और कैसे करना है, बिल्कुल सेम तो सेम, बट ये cube वाले में थोड़ा सा एक चीज़ और आपको important ध्यान देना है, कि सबसे पहले, यहाँ पे है 9M, 9M plus 1 और 9M plus 8, यहाँ तो यहाँ तो क्लिरली लिखा हुआ है कि एनी पॉजिटिव इन्टीजर, यानि आपके पास कोई और इवन का चकर नहीं है, आपने सीधा क्या लिखना है, लेट, ए बी, एनी, पॉजिटिव, इन्टीजर, ठीक है, बी जो ए इस बार लेट करने में थोड़ा सा आपको दिक्कत हो सकती है, इसलिए आप ध्यान से सुनना मेरी बाद, कि जरूरी नहीं कि बी आप इतना बड़ा ही नंबर लेट करोगे, यह 9 है, तो यह नहीं कि आप यहाँ पर 9 नोट करोगे, नोट कर भी सकते हो, बाद बहुत बड़े केसिस आएंगे, वहाँ पर आप उससे सॉल्ब नहीं कर पाऊगे, तो आप इसका नहीं कोई फैक्टर ले लो, यह निकि 9 किस के टेबल में आता है, तो 9 आपका किस के टेबल में आता है, सब से पहले सब को पता है 3 के टेबल में आता है, तो आप अपने B की वैल्यू को 3 भी ले सकते हो, ठीक है, क्जिकी अगर आप इसका क्यूब करोगे, तो भी वह नमबर 3 के टेबल में बीजबल होगा, और 9 के टेबल में भी डीजबल होगा, अब यहाँ पे case 1. Case 1 आपको करते-करते पता लग जया होगा कि case 1 लिखके फिर हमें कैसे solve करना होता है. तो case 1 में सबसे पहले आपने क्या लिखना होता है कि B की value कितनी है 3 और R की value कितनी ले रहे हैं हम 0 ले रहे हैं. फिर आपने क्या करना है कि by EDL. मैं हाँ पे short form में लिख रहा हूँ EDL बड़ आप exam में पूरा लिखोगे by Euclid Division Lama. तो EDL, EDL का formula आपको पता ही है. क्या होता है? A is equal to BQ plus R. A तो आपका A रहेगा, B की value 3Q और remainder आपका कितना 0? यह मैंने आपको previous question में बड़ाया था कि किसी भी number में 0 आड़ करोगे वही number आएगा. तो A is equal to आपके पास कतना आगया? 3Q ही आगया, 0 आड़ करके. अब यहाँ पे, वहाँ पे fourth question में था square और यहाँ पे क्या है cube. तो अब आपने यहाँ पे क्या करना है? Cubing both side. Cubing both side. तो Cubing both side के लिए A का cube और यहाँ पे इस side 3Q का cube. इसका cube करते हैं तो cube आएगा, इसका करते हैं तो 27Q क्यूब आएगा. अब यह तो 27Q क्यूब आगया है, बट आपको शो करना है 9M, तो फिर से वही 9 के terms में इसको factors कर लो, तोल लो इसे. A cube is equal to 9 multiply 3Q cube. इससे क्या हो गया है कि आपका 9 और इस number को आप क्या lead कर लोगे M? तो आपका आगया first case की, यह 9M के form में शो हो गया, तो अब आपने क्या लिख देना है कि A का जो cube होगा, वो आपका 9M के form में शो हो गया, और bracket में reason दे दोगे, कि हमने जो M lead किया हूँ है, वो किसको lead किया है? तो इस तरीके से आपका case 1 completely show हो गया, कि वो 9M के form में आ गया है, अब आप case 1 को pause करके, पहले आप इसे clearly known down कर लो, then मैं आपको case 2 करा दो, अब case 2 आप देखो, case 2, same way say, B is equal to 3 लोगे, R की value आप 1 लोगे, using, यानि कि buy, EDL, Euclid division lemma, A is equal to आपको पता है, BQ plus R होता है, और A is equal to B की value आपकी 3 है, Q की value आपकी Q रहेगी, और इम इंटर 1 आ गया, फिर आपने क्या करना है, cubing both sides, क्योंकि यह cube का question है, तो cubing both sides, अब आपने दोनों side क्या करना है, cube करना है, तो यहाँ पे A का cube, और यहाँ पे 3 Q plus 1 का cube, अब यहाँ पे एक most important चीज़ आ रही है, कि A plus B का whole square तो बड़े easy लिया आपने कर लिया होगा, बट A plus B का whole cube, 9th class में आपके, आपने सीखा होगा, आपके पास यह A plus B का whole cube आया होगा, तो यह identity आपको याद होनी चाहिए, कि A plus B का whole cube क्या होता है, तो A का cube तो यही होगा, इसका cube मैं आपके dictate करता हूँ, इसका होता है, कि first number का cube plus second number का cube plus 3 multiply first number का square multiply second number plus 3 multiply second first number into second number का square, A cube plus B cube plus 3 A square, B plus 3 A B square, identity repeat कर रहा हूँ मैं, A plus B का whole cube, A cube plus B cube plus 3 A square, B plus 3 A B square, यह आपको याद होना चाहिए, अब मैं इसको तरदा simplify कर लेता हूँ, तो A का cube तो यही होगा, इसका 27 Q cube, 1 का cube 1 होता है, इसको multiply कर लो आप, तो इसको जब आप multiply करोगे, यह यहाँ पर square है इसका, तो 3 Q के square कितना होता है, 9 Q square और 9 3 is 27, तो यानि कि यहाँ पर आपका आएगा 27 Q square, और 3 3 is 9 और 1 का square, तो 1 ही होता है, तो यहाँ पर 9 Q आएगा, अब आपके पास यह result आए, बट आपको 9 M plus 1 दिखाना है, तो 1 तो आपका यहाँ बीच में आ रहा है, तो पहले आप इसको थोड़ता arrange कर लो, यानि 1 को बाद में लिख लो, बाकी सब को पहले लिख लो, तो arrange कैसे करना है, 27 Q Q, plus 27 Q square, 9 Q, और plus 1, ठीक है, अब फिर से वही टेकनिक की इतने दूर में से, आप क्या common लोगे, 9 common लोगे, क्योंकि आपको 9 M plus 1 दिखाना है, 1 को छोड़ देना है बिलकुल, तो चलो जी, इस में से common ले लेते हैं, हम 9, 9 common लेंगे, तो क्या result आएगा, 3 Q Q, 3 Q square, plus Q, और plus 1, इस bracket वाले पार्ट को, आप क्या lead कर लो, M lead कर लो, तो यह आगया, आपका A Q is equal to 9 M plus 1, और यहाँ पर क्या bracket में mention करना है, कि आपने M की value क्या lead करी हुई है, ब्रैकिट वाला पूरा पार्ट copy paste करना है, 3 Q Q, plus 3 Q square, plus Q, ठीक है, ब्रैकिट वाला पार्ट ही आपने आपे लिख देना M की value, इस तरीके से आपका case 2 में भी यह condition satisfied हो गई, और show हो गई, कि 9 M plus 1 के form में आपका यह question completely हो चुका है, अब इसी तरीके से case 3 भी आपका होगा, क् कि at least 3 cases तो हमें दिखाने ही दिखाने है, तो वीडियो को pause करके आप थोड़ा सा, यह पहले आप note down कर लेना, then case 3 आप देखो, case 3 के लिए, now case 3 इसमें भी आपने same वही लिखना है, B की value 3 है, और Q की value आपकी इस बार, R की value कितनी आजाएगी, 2, डिमेंटर अब आपका 2 आजाए, फिर आपने वही लिखना है कि, by, EDL, जो की होता है, A is equal to BQ plus R, A की value as it is, B की value 3 Q plus डिमेंटर 2 आ गया, और अब क्या कर देना है, Cubaing both sides, cubing both sides, हमों कीjaw का case कर रहे हैं, Cubaing both sides, यानि A का cube, और 3 Q plus 2 का whole cube है, तो cube करना है, तो A का cube, अभी-अभी A plus B का whole cube की, मैंने identity आपको dictate की थी, कि A cube plus B cube plus 3A square, A plus 3A, B square, तो उसी identity पर आपने use करना है, वहीं note भी कर लेता, A plus B का whole cube क्या होता है तो A cube plus B cube plus 3 multiply first number का square multiply second number और plus 3 multiply first number into में second number का square ठीक है तो यह आजाएगा आपका 27 Q cube यह आजाएगा 8 3 का cube 3 का square तो 3 का square कितना होता है 9, 9, 3's are 27 27, 2, 54 Q square हो जाएगा और यह 3, 3's are 9 और 9, 4's are 36 Q हो जाएगा फिर आपको वही वाला तरीका जो आपने उपर वाले step में किया था केस 2 में किया आपने पहले से क्या करना है अरेंज करना है ताकि 8 आपका बाद में आ जाए तो A cube is equal to 27 Q cube प्लेस 54 Q square प्लेस 36 Q प्लेस 8 फिर आप आपको पता है कि 9 M प्लेस 8 दिखाना था में 8 आ गया ना तो बस इन में से क्या करो 9 common ले लो आप तो A cube is equal to 9 common लेंगे तो 3 Q 9 6 आप 54 होता है तो 6 Q square प्लेस 36 होता है और प्लेस 8 तो आपका है फिर से इस ब्रैकेट वाले पार्ट को M लेट कर लो आप तो 9 M प्लेस 8 और ब्रैकेट में क्या लिखना है कि यह जो भी ब्रैकेट वाले पार्ट है उसको आप M लिख दो है आप है कि हमने M किसकोर जूम किया हुआ है 3 Q Q प्लेस 6 Q square प्लेस 4 Q ब्रैकेट वाले पार्ट है आप लिखना है तो इस तरीके से केस 1 में 9 M शो हो गया था केस 2 में 9 M प्लेस 1 शो हो गया और केस 3 में आपका 9 M प्लेस 8 भी शो हो चुका है फिर आपने क्या लिखना है लास्ट में कि अबव और अब आप केसे शो दाट और दाट से लेके पूरी स्टेटमेंट हमेशा क्या करनी आते होती है कि आपको कोशन में से ही कॉपी कर देना होता है कि therefore above all cases shows that और that से लेके पूरी स्टेटमेंट आप कोशन में से कॉपी कर दो आपका ये कोशन हो गया शो तो अब आपको exercise 1.1 का question number 1 भी मैंने करवा दिया है question number 2 भी हो चुका है question number 4 भी हो गया और question number 5 भी आपको करा दिया है रह गया आपका बीच में question number 3 उसके लिए मैं आपको थोड़ा सा एक हिंट दे देता हूँ ताकि आपको उसे भी बहुत एजिली कर लो उस question में कुछ खास नहीं है जब मैं आपको ये बता रहा था कि SCF की पहचान identification of SCF तो उस टाइम पर मैंने कुछ words लिखे हुए थे उन words को देखना और उस question को देखना उस question में आपको clearly मिल जाएगा कि question number 3 में exercise number 1.1 का जो question number 3 है उसमें एक word लिखा हूँ है maximum और maximum word को देखते ही बच्चे के mind में क्या हैगा कि हाँ जी हमें क्या निकालना है SCF निकालना है और SCF जो निकालना है उसके method मैंने वैसे तो आपको चार बता है बट करवाए हैं दो दो में भी आपको बताया था prime factorization और एक division method फिर आमने वहाँ पे Euclid division लेमा और Euclid division algorithm सीखा है बट आप 10th class के बच्चे हो तो मैं आपको suggest करूँगा कि आप SCF always 10th class में जब भी SCF word आजाए आप EDA से निकालना Euclid division algorithm वाले method से ही आप निकालोगे अब prime factorization से मत निकालना क्योंकि prime factorization का method का use तो 4th class के बच्चे भी करते हैं 5th के भी अच्चे भी करते हैं 6th के भी बट हम 10th में है तो 10th class के according हमें EDA का ही use करना होता है अब आपकी exercise 1.1 आज ये clear हो चुकी है ये आप एक separate copy में बहुत अच्छ से पूरी exercise complete कर लो ये जस जैसे इंस्टूट में मैं आपको पढ़ाता हूँ उसी तरीके से बिलकुल same to same है तो आप इसे बहुती serious होके इस exercise 1.1 को with all concept आप पहले concept note down करो then आप exercise 1.1 को भी पूरे अच्छ से clear कर लो ठीक है इसके बाद next class में मैं आपको exercise 1.2 के concept plus exercise 1.2 पूरी आपकी मैं next class में clear कर दूँगा मैं ठीक है ओके आपकी मैं आपकी मैं